नमस्कार, you are most welcome in daily ten question answer series. चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है question number eleven. In gas cutting too much of filling the blanks makes incomplete cut with rough edges. Gas cutting में खाली स्थान अधिक होने से खुरदरे धार के साथ असंपूर्ण कट देता है, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी स्पीड। यानी कि गैस कटिंग के दौरान यदि हमारी स्पीड अधिक है, यानी कि हम तेज़ गति के साथ कटिंग कर रहे हैं, तो उससे क्या है कि हमारा जॉब की जो कटिंग है वो कटिंग भी साफ़ सुथरी नहीं होगी, कटिंग कंप्लीट नहीं होगी और कटिंग के बाद में जो जॉब के किनारे बनते हैं वो ख़राब बनते हैं, एक स्मूथ किनारे वहाँ पे प्रोड्यूस नहीं होते हैं। तो गैस कटिंग के दौरान कटिंग स्पीड को थोड़ा कंट्रोल करके कटिंग करें, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number twelve, the distance from the work surface to the top of weld bead is known as. यानी कि कार्य सतह से वेल्ड बीड के ऊपर तक की दूरी को खाली स्थान कहते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी रीइंफोर्समेंट। देखिए जब हम कोई भी जॉब प्रोड्यूस करते हैं, जैसे मान लीजिए बट जॉइंट है, हमने उसके ऊपर वेल्डिंग बीड लगा दी, ये हमने वेल्डिंग बीड लगा दी, तो क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि जॉब की सरफेस और वेल्ड बीड लगाने के बाद में जो उसके टॉप की जो सरफेस होती है वेल्ड बीड की, इन दोनों के बीच के जो ये जो गैप बन गया है, यानी कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को और ये जो चंद्राकार आकृति की बीड है इसको क्या कहते हैं। तो आपके सामने राइट आंसर है ऑप्शन बी रीइंफोर्समेंट, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number thirteen, P Q R means. P Q R का अर्थ खालिस्तान है, यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि पी क्यू आर की फुल फॉर्म क्या है, जिसमें हमारा राइट आंसर है option B procedure qualification report. यानी कि प्रोसीजर क्वालिफिकेशन रिपोर्ट को ही हम पी क्यू आर कहते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number fourteen, when using a fire extinguisher to extinguish a fire it should be. आग बुझाने के लिए जब अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है यह खाली स्थान होना चाहिए, जिसमें हमारा राइट आंसर है Option A, pointed at the base of the fire. यानी कि जब भी हम किसी भी आग को बुझाते हैं तो हमारा जो फायर एक्सटिंग्विशर का जो बेस, जो हमारा पॉइंट होना चाहिए वो होना चाहिए आग के बेस के ऊपर, यानी कि आग जहाँ से लग रही है वहाँ पर हमारे फायर एक्सटिंग्विशर का टारगेट होना चाहिए कि वहाँ पे फायर एक्सटिंग्विशर को अप्लाई करें, ताकि अगर बेस के ऊपर हम कंट्रोल करेंगे जहाँ से आग इग्नाइट हो रही है, जहाँ से आग चल रही है, तो अगर वो बेस कंट्रोल हो जाएगा तो आग ऑटोमेटिक ही बुझ जाएगी। ठीक है, तो pointed at the base of the fire. Okay, चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number fifteen, the voltage present when the welding machine power switch is in the on position but no welding is taking place is called. जब वेल्डिंग मशीन का पावर स्विच ऑन स्थिति में रहता है तब उपस्थित वोल्टेज परंतु कोई वेल्डिंग नहीं हो रही हो, जिसमें हमारा राइट आंसर है option A, open circuit voltage. यानी कि क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि जब मशीन का पावर ऑन है, मशीन चालू कर दिया है हमने, स्विच ऑन कर दिया है, बट हम कोई भी वेल्डिंग कार्य नहीं कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में मशीन के ऊपर जो वोल्टेज दिखाई देंगे वो कौन से वोल्टेज होंगे? Open circuit voltage. आ गए समझ में? ठीक है, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteen, rectifiers are noted for their ability to. संशोधक अपनी खालिस्तान क्षमता के लिए जाने जाते हैं, जिसमें हमारा राइट आंसर है option C, change A C to D C current. यानी कि जब भी बात आती है कि एसी से डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट करने के लिए हम किस प्रकार की वेल्डिंग मशीन का प्रयोग करते हैं, तो आपने कई बार सुना होगा जिसको हम रेक्टिफायर कहते हैं। तो रेक्टिफायर जो जाने जाते हैं वो इसीलिए जाने जाते हैं कि इनके अंदर एक क्षमता होती है जिससे ये कि एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen, one should never cut or weld directly against. किसी को खालिस्तान के विरुद्ध कभी भी सीधे काटना अथवा वेल्ड नहीं करना चाहिए।
जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए कंक्रीट। यानी कि कभी भी कंक्रीट को डायरेक्ट कटिंग नहीं करना चाहिए या डायरेक्ट वेल्ड नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनके ऊपर जब भी हम हीट अप्लाई करते हैं तो ये बिखरते हैं और इनका जो बिखरते हैं, इनका जो गर्म लावा निकलता है, गर्म जो इसके स्पेटर्स निकलते हैं, वो अपने बॉडी पर आ, आ, मतलब कि घाव बना सकते हैं। इससे हमारी बॉडी के ऊपर घाव बन सकते हैं, हमारे कपड़े जल सकते हैं। तो कंक्रीट की डायरेक्ट कटिंग कभी नहीं करनी चाहिए, डायरेक्ट वेल्डिंग इनके ऊपर नहीं करना चाहिए। यानी कि जो सैंड वगैरह रहती है इनके आसपास में वेल्डिंग कटिंग वगैरह ये चीज़ नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो इन सबसे बचना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighteen, a butt welded joint is carbon steel is restrained during welding and cooling will. Welding तथा शीतलन के दौरान कार्बन स्टील में बट जोड़ सीमित किया गया है वह होगा, जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी। हमारा राइट आंसर है option C, have high residual stress, यानी कि उसके अंदर उच्च अवशिष्ट यानी कि इंटरनल स्ट्रेस क्रिएट होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen, which of these should never be use on regulators, cylinders and gas connections. इनमें से किसका प्रयोग रेगुलेटर, सिलेंडर तथा गैस कनेक्शन के साथ कभी नहीं करना चाहिए? तो आपको पता ही होगा, यह है ऑप्शन बी ऑयल। यानी कि कभी भी कोई सिलेंडर का रेगुलेटर है, चाहे गैस कनेक्शन के होज पाइप है या सिलेंडर वगैरह है, इनके ऊपर कभी भी तेल या ग्रीस का प्रयोग करके इनका यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से वहाँ पे एक विस्फोटक कंपोजिशन बन सकता है, जिससे वहाँ पे फायर लग सकती है, फायर हो सकता है, विस्फोट हो सकता है। तो कभी भी अगर हम सिलेंडर के कनेक्शन कर रहे हैं, रेगुलेटर के कनेक्शन कर रहे हैं, तो वहाँ पे तेल ग्रीस का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट और फाइनल क्वेश्चन की ओर। हमारा फाइनल क्वेश्चन है question number twenty, which of these metals या alloys has the highest melting point. इनमें से किस मिश्र धातु या धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? जिसमें हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए कॉपर।
यानी कि दिए गए विकल्पों में से जो कॉपर है इसका ही जो टेम्परेचर है, मेल्टिंग पॉइंट है, वो सबसे अधिक होता है। बाकी एल्यूमिनियम का जो टेम्परेचर है, मेल्टिंग पॉइंट है, वो भी कम होता है। ब्रास का टेम्परेचर है वो भी कॉपर से कम होता है और ब्रॉन्ज का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी कॉपर से कम होता है। तो सबसे हाईएस्ट जो टेम्परेचर है इन विकल्पों में से वो कॉपर का ही है। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे टेन क्वेश्चन, जो बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है और इजी आसानी से आप समझ सकते हैं और इनको नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।